नमस्कार आप देख रहे हैं टाइम्स नियूज और मैं हूँ आपके साथ चबी आए नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर अध्यत्मिक अर्थों में संगम उस स्थान को कहा जाता है जहां पवित्र नदिया प्राकर्तिक रूप से आकर मिलती हैं लेकिन धर्म के नाम पर लोगों से सहनुबूती बटोने वाली भाजपाल लोगों की आस्ता के साथ खिलवार कर रही है नर्मदा शिपरा लिंक योजना को लेकर शनिवार को प्रदेश कौंगरिस प्रवक्ता और वरिस्ट अधिवक्त अप्रमूत कुमार दिवेदी ने सवाल उठाए दिवेदी ने बताए कि नर्मदा कजल पाइपलाइन के जरीय लाकर खिपरा के उद्गम स्थल पर लाकर मिलना और इसे संगम कहना तारकिक नहीं है बीटकाई सालों से खिपरा में गंदे नाले मिल रहे हैं बावजोत इसके प्रदेश के मुख्यास नान करके क्या साबित करना चाहते हैं ये समझ से परे है नहर प्राकतिक रूप से बनी हुई ये वहाँ पर करोड़ों 700 करोड़ रूपे की योजना के अधार से नर्बदा चिपरा लिंक योजना प्रारम की गए नाम दिया गया है कि यहां नर्बदा और चिपरा का संगम है और लोग इस्नान करते हैं एक तिर्थी स्थल के रूप में वास्तों में शिपरा नदी महां विलुप्त हो चुकी है अपने उद्गम स्थल से और साथ किलो मिटर दूर जाकर के फिर प्रगट हुए और थाथ उस मंदीर से किसी भी प्रकार का पानी शिपरा नदी का प्रवाइट नहीं होता है कुंड बना हुआ है इस कुंड में नर्बदा नदी से लाए हुए पाइप को छोड़ा जाता है नर्बदा नदी का कुंड अलग है तो फिर संगम कहां से हुआ है लोगों के धार्मिक आस्ताओं से क्यों खेल रहो साथ सो करोड रुपे की यह योजना है पूरा किया गया अभी आप लोगों ने जो इलेक्ट्रॉल बांड घुटाला उसमें पचास करोड रुपे इसी कंपनी ने जिस कंपनी को ने नर्बदा छिप्रा लिंक योजना का काम किया पचास करोड रुपे भारती जन्ता पार्टी की शरकार को दिया क्या आप लोगों को लगता है कि वह साथ सो करोड की योजना है वास्तिव की स्थिति आप लोगों के सामने है कि वहां पर अभी कुंड खाली है कुंड में पानी नहीं है नर्बदा के त्रती चरण जो इंदोर में पहुंच रहा है जितना पानी इंदोर में पहुंचता है उतनी ही लागत इस कुंड तक पानी पहुंचाने में सरकार वे कर रही है बहुततर रुपे बहुततर रुपे एक हजार लीटर पानी ख़र्च होता है कहा गया कि 305 मीटर उपर हमने पानी को चड़ाया है जबकि इस तीरती स्थाल के फोटो आप देखेंगे तो 25 फुट उपर नर्वदा की लाइन जा रही है वहां से पाइप के जरीए कुंड में पानी छोड़ा जाता है और फिर ये पानी गाओं में जाता है अभी बंद कर दिया गया तो नर्वदा और छिप्रा संगम कहा है लोगों के धार्मिक आस्थाओं से आप क्यों खेल रहो और पाइप के जरीए पानी छोड़ करके अगर नदियों का संगम किया गया तो फिर हर नदी का संगम किया जा सकता है मैं एक टब में नर्वदा का पानी लियाता हूं दूसरे टब में चंबल का तीसरे टब में यह और सबको पाइप से जोड़ करके एक कुण में डाल लेता हूं वो गया सारी नदियों के पानी का संगम धार्मिक आस्थाएं हमारे सनातन धर्म में महत्पून होती है संगम अगर देखना हो तो इलाबाद की त्रिवेणी नदी का संगम देखिए संगम अगर आपको देखना है तो बड़ी कलमेर में चंबल नदी और नर्बदा नदी के संगम को देख लीगी है वहाँ एक मंदिर बना हुआ है दोनों तरफ घाट हैं बड़ी कलमेर हातोत तेशी का यह प्राकतिक रूप से संगम है अभी 10 मही को जनापाओं में भी जाएंगे जंडा भेड़ फेराय जाएगा वहाँ पर साड़े साथ नदियां जनापाओं में जो कुंड है उसमें प्राकतिक रूप से मिली हुई है संगम यह है तो धार्मिक आस्ताओं से खेलने का काम यह भारती जनता पार्टी का और उसकी सरकार का है जो अपने आपको बड़ी सनातन धर्म की पूरोद्धा बता रही है आप लोगों के सामने में आज की इस्तिती रख दिये कि दोनों कुंड खाली हैं कुंड में पानी नहीं है और पंच कोशी यात्रा चल रही है जो लोग उज्जेन नदी में इसना नहीं कर पाते और ग्रामेर शेत्र के लोग परिक्रमा करते हुए अगर शिपरा मैया के उद्गम इस्तल के दर्शन करना चाहते हैं तो उन्हें न तो नर्वदा का पानी मिलेगा और शिपरा शिपरा चूपकि वहां से 7 किलो मीटर विलुपते हैं साथ किलो मीटर दूर बाद प्रगट होती हैं लोगों के धार्मिक आस्ताओं से जिस प्रकार का खिलवार हो रहा है मैंने इसको उजागर किया है